हेलो, Rajasthani Rekha ki Rasoi में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं आपके साथ फिर से एक नई रेसिपी लेके आई हूँ। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना और आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन भी दबा देना ताकि जब भी कोई नई वीडियो आए तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। तो चलिए शुरू करते हैं।
अगर आप भी होली पे झटपट वाली मिठाई बनाना चाहते हैं तो ये रेसिपी आपके लिए। सिर्फ पाँच काजू से पाँच मिनट में बिना गैस जलाए ये मिठाई बनके तैयार हो जाएगी। और ये देखिए हमारी मिठाई कितनी सॉफ्ट मुंह में घुल जाने वाली बनी है। आप ये रेसिपी पूरी देखिए, उसके बाद आप भी ये झटपट वाली मिठाई बना के तैयार कर सकते हैं। आप कमेंट करके बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। इस मिठाई को बनाने के लिए ये मैंने एक कटोरी चीनी ली और साथ में लिए पाँच काजू। पाँच काजू से हमारी ये मिठाई बनके तैयार हो जाएगी। तो चीनी को सबसे पहले हम मिक्सी के जार में डालेंगे और साथ में काजू को डाल देंगे ताकि काजू भी हमारे अच्छे से पीस के तैयार हो जाए। और ये मैंने लिए चार साबुत इलायची। अगर आपके पास साबुत इलायची है तो आप साबुत इलायची डालिए, इससे इस मिठाई में इलायची का फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। और ये देखिए हमारे काजू और चीनी अच्छे से पीस के तैयार हो चुके हैं। अब हम इसे छान लेते हैं। छानने से अगर चीनी में कोई गांठें रहेगी तो वो भी निकल जाएगी और जो हमने इलायची को साबुत पीसा है उसका अगर कोई छिलका बच गया है तो वो भी निकल जाएगा। इसी तरह मैं सारी चीनी और काजू के पाउडर को छान लेना है। ये हमने चीनी और काजू के पाउडर को अच्छे से छान के तैयार कर लिया है। और ये देखिए जो इलायची के छिलके बचे हैं उसे आप चाय बनाने में यूज़ कर सकते हैं। अब हम फिर से उसी मिक्सी के जार को लेंगे और उसमें दो कटोरी डेसिकेटेड कोकोनट पाउडर डालेंगे। अगर आपके पास मिल्क पाउडर है तो आप एक कटोरी डेसिकेटेड कोकोनट ले लीजिए और एक कटोरी मिल्क पाउडर ले लीजिए, उससे भी ये मिठाई बहुत अच्छी बनेगी। और ये देखिए ये हमारा नारियल का पाउडर भी अच्छे से पिस के तैयार हो गया है। अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। आपको सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है ताकि कोकोनट पाउडर और चीनी अलग-अलग ना रहे, अच्छे से मिक्स हो जाए। ये देखिए अच्छे से मिक्स हो गया। अब हम इसमें तीन से चार चम्मच दूध डालेंगे और इसे अच्छे से गीला कर लेंगे। ये देखिए दूध से हमारी चीनी अच्छे से मेल्ट हो जाएगी और ये देखिए बिल्कुल अच्छे से मिश्रण हमारा तैयार हो जाएगा। मिक्स आपको अच्छे से करना है ताकि कोकोनट पाउडर एक जगह ना रहे। और ये देखिए हमारा बैटर हो गया है तैयार। मैं इस मिठाई को पेड़े का शेप दूंगी, इसलिए मैं ले रही हूँ डिस्पोजल ग्लास। इसमें ये अच्छे से सेट हो जाएगी। आप चाहे तो इसे किसी कटोरी में भी भर के रख सकते हैं या आप ग्लास में भी भर के रख सकते हैं। अगर आप किसी ग्लास में भर के रख रहे हैं तो आप उस ग्लास को अच्छे से पहले चिकना कर लीजिए, उसके बाद उसमें भरिए ताकि ये मिठाई आपकी आराम से निकल जाए। ये देखिए हमने एक ग्लास में भर लिया है।
इसी तरह हम बाकी की बची हुई मिठाई को दूसरी गिलास में भर लेंगे। और ये देखिए, इसको हल्का सा टेप कर दीजिए ताकि इसके बीच में कहीं जगह ना रहे। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे है तो आप लाइक करना और कमेंट करके बताना कि आपको और कौन सी रेसिपी देखनी है। ये देखिए, हमने दूसरी गिलास भी अच्छे से भर लिए और इसे अच्छे से सेट कर देंगे। ये हमारी दोनों ग्लास तैयार हो चुकी है। अब हम इसे फॉइल पेपर से कवर कर देंगे और इसे आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। और अगर आपको ज़्यादा जल्दी है तो आप इसे 10 मिनट के लिए फ्रीज़र में रख लीजिए, उसके बाद ये मिठाई तैयार हो जाएगी। ये हमारी दोनों ग्लास अच्छे से कवर हो चुकी है। ये देखिए, आधा घंटा हो गया और अब हमारी मिठाई अच्छे से सेट हो चुकी है। मैंने इस मिठाई को इस गिलास में इसलिए डाला ताकि इसे हम काट के निकाल सके। ये देखिए, दोनों गिलास अच्छे से सेट हो चुकी है। अब हम गिलास को थोड़ा सा ऊपर से कट कर लेंगे और इसे ऐसे तोड़ लेंगे तो ये हमारी मिठाई आराम से निकल के तैयार हो जाएगी। ये देखिए, इस गिलास से आराम से निकल गई है और इसमें हमारी मिठाई बिल्कुल भी टूटी नहीं है। अगर आपके पास चाय वाले डिस्पोजल कप है तो आप उसमें भी इस मिठाई को बना सकते हैं। इसी तरह हम दूसरी वाली को भी निकाल लेते हैं। और ये देखिए, दूसरी वाली भी आराम से निकल गई है। ये मिठाई बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होती है तो आपको ध्यान रखना पड़ेगा, नहीं तो बीच में से टूट जाएगी। अब हम इन्हें कट कर लेते हैं। इन पेड़ों को आप छोटा बड़ा अपने हिसाब से कट कर सकते हैं। मैं इसके मीडियम साइज़ के पेड़े काट रही हूँ और मैं एक आपको दिखाती हूँ। ये देखिए कितने सॉफ्ट बने हैं और खाने में तो इतने ज़्यादा टेस्टी है कि आपको एक घंटा भी नहीं लगेगा कि सारी मिठाई ख़त्म हो जाएगी। और इस मिठाई को आप बना के फ्रिज में पंद्रह दिन तक रख सकते हैं। इसी तरह हम सारी मिठाई को काट के तैयार कर लेते हैं। काटते टाइम आपको ध्यान रखना है कि आपका नाइफ़ एकदम तेज़ होना चाहिए, नहीं तो ये मिठाई बीच में से टूट जाएगी। अगर आपके पास नाइफ़ तेज़ नहीं है तो आप किसी धागे से काट लीजिए, उससे ये बड़े आराम से कट के तैयार हो जाएगी। इसी तरह हम बाकी की बची हुई मिठाई भी काट के तैयार कर लेते हैं। इस मिश्रण से हमारे ग्यारह पेड़े बन के तैयार हुए हैं। अब हम इसके ऊपर चांदी का कवर लगा देते हैं, इससे दिखने में ज़्यादा अच्छी लगेगी। अगर आपके पास नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। ये हमारी मिठाई बनके तैयार हो चुकी है। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी।
आज हम बिना गैस जलाए, बिना चीनी, बिना दूध, बिना मावा के नारियल के लड्डू बनाएँगे और इन लड्डुओं को हम ये गोले वाले जो नारियल आते हैं उनसे बनाएँगे। और ये लड्डू खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और इन्हें बनाना भी बहुत आसान है। आप इन लड्डुओं को सिर्फ पाँच मिनट में बना के तैयार कर सकते हैं। ये मैंने दो गोले लिए, इनको हमें अच्छे से ग्रेट कर लेना है। ये देखिए, बड़े वाले ग्रेटर से ग्रेट कर लेना है। बाद में हमें इन्हें पीसना है तो हम बड़े वाले ग्रेटर से ग्रेट करेंगे। आप चाहे तो इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ के भी ले सकते हैं। ये देखिए, मैंने दोनों गोलों को ग्रेट कर लिया है। आप इस रेसिपी को लास्ट तक देखिए और कमेंट करके बताइए कि आपको ये लड्डू की रेसिपी कैसी लगी। अगर रेसिपी अच्छी लगी है तो लाइक करना, अपनी फैमिली एंड फ्रेंड्स सभी के साथ शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। ये देखिए, हमारा नारियल घिस के तैयार हो चुका है। मैंने इनको मेज़रमेंट के लिए कटोरी में भर के ले लिया है। मेज़रमेंट के हिसाब से इसकी ढाई कटोरी बनी है और थोड़ा सा मैंने नारियल बारीक वाले ग्रेटर से ग्रेट कर लिया था। अब हम एक कटोरी नारियल को मिक्सी के जार में डालेंगे और इसमें थोड़ा सा गुड़ ऐड करेंगे। मैंने ढाई कटोरी के हिसाब से एक कटोरी गुड़ लिया है। अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद है तो आप गुड़ की क्वांटिटी बढ़ा भी सकते हैं। और इन्हें हमें मिक्सी में बीच-बीच में रोकते हुए पीस के तैयार कर लेना। ये देखिए, एक बार का पिस गया है। बाकी की चीज़ें हम इसमें बाद में ऐड करेंगे। अगर आपके पास मिक्सी का जार बड़ा है तो आप सारी चीज़ें एक साथ भी ले सकते हैं। अब हम दूसरी कटोरी में जो ग्रेट किया हुआ नारियल है वो ले लेंगे। आप चाहे तो इसे ताज़े नारियल से भी बना सकते हैं और ये लड्डू खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। इसमें से हमें थोड़ा सा गुड़ बचा लेना है क्योंकि बाकी की जो चीज़ें डालेंगे उसमें भी हमें गुड़ ऐड करना है। ये भी दूसरी बार का बैच भी हमारा पिस के तैयार हो गया है। इसे भी हम एक थाली में निकाल लेंगे। और अब जो हमारा बाकी का ग्रेट किया हुआ नारियल बचा है वो इसमें डाल देंगे। साथ में जो बचा हुआ गुड़ है वो भी डाल देंगे। आप इन लड्डुओं को गुड़ के साथ बनाइए, ये लड्डू बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। अब हम इसमें काजू ऐड करेंगे। मैंने आधा कटोरी काजू ऐड किए, इससे इन लड्डुओं का टेस्ट और ज़्यादा बढ़ जाएगा। इनको भी हमें पीस के तैयार कर लेना है। और ये देखिए, हमारा लास्ट बैच भी पीस के तैयार हो चुका है। इन सभी को एक थाली में ट्रांसफ़र कर लेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि काजू हमारे सारे मिश्रण में अच्छे से मिक्स हो जाए। अगर आपको नारियल का फ्लेवर पसंद नहीं है या आप इलायची का फ्लेवर ज़्यादा पसंद करते हैं तो आप इसमें थोड़ा सा इलायची पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। मैं इसमें इलायची पाउडर ऐड नहीं कर रही हूँ क्योंकि मुझे नारियल का फ्लेवर बहुत ज़्यादा पसंद है। अब हम इसमें जो ग्रेट किया हुआ नारियल बारीक ग्रेटर से ग्रेट किया था वो इसमें डाल देंगे। इससे लड्डू हमारे दिखने में ज़्यादा अच्छे लगेंगे।
आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं या आपके पास डेसिकेटेड कोकोनट है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं इसमें। अब हम इसके लड्डू बना लेंगे। ये देखिए, लड्डू आप अपने हिसाब से छोटे बड़े जैसे चाहे वैसे बना के तैयार कर सकते हैं। मैंने इसके मीडियम साइज़ के लड्डू बनाए और जो हमने ग्रेट किया हुआ नारियल डाला है उससे ये लड्डू दिखने में अच्छे लगेंगे। और ये देखिए, हमारा एक लड्डू तैयार हो गया है। इसी तरह हमें दूसरा लड्डू भी बना के तैयार कर लेंगे। इनमें हमें बिल्कुल भी घी डालने की ज़रूरत नहीं, ऐसे ये लड्डू बन के तैयार हो जाएँगे। और ये देखिए, हमारे सूखे नारियल के लड्डू बन के तैयार हो गए हैं और ये लड्डू बहुत ज़्यादा टेस्टी है। एक बार ट्राई करके देखिए, आपको ये लड्डू बहुत पसंद आएँगे। उम्मीद है आपको ये लड्डू की रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करना और अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स सभी के साथ शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। बेल आइकन भी दबा देना ताकि जब भी मेरी कोई नई वीडियो आए तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। मिलते हैं फिर से एक नई रेसिपी के साथ।
ये देखिए, काजू कतली कितनी अच्छी बनी है। एक काजू कतली मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए कितनी सॉफ्ट काजू कतली बनी है। अगर आप भी ये काजू कतली बनाना चाहते हैं तो ये वीडियो पूरा देखिए, उसके बाद आप भी आराम से ये काजू कतली घर पे बना सकते हैं। सबसे पहले हम एक मिक्सी का जार लेंगे और उसमें एक कटोरी चीनी डालेंगे। अब हम इसमें पाँच काजू डालेंगे। ये काजू कतली हम सिर्फ पाँच काजू से बनाएंगे। काजू और चीनी को हम अच्छे से पीस लेंगे बारीक। ये देखिए चीनी और काजू अच्छे से पीस चुके हैं। अब हम इन्हें एक बर्तन में निकाल लेते हैं और उसी जार में हम फिर से डेढ़ कटोरी डेसिकेटेड कोकोनट डालेंगे, नारियल का बुरादा। एक कटोरी चीनी लिए तो उसमें डेढ़ कटोरी डेसिकेटेड कोकोनट डाल देंगे। अब हम नारियल के बुरादे को भी एक बार मिक्सी में चला लेंगे और उसे भी उसी बर्तन में निकाल लेंगे। अब हम एक चम्मच इलायची पाउडर डालेंगे और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए चीनी और नारियल का पाउडर अच्छे से मिक्स हो गया। अब हम इसमें दो तीन चम्मच मलाई डालेंगे। मलाई इसमें ज़्यादा नहीं डालनी है, अगर लगेगा कि बाद में थोड़ा सूखा है तो बाद में और डाल देंगे, एक साथ ज़्यादा डाल देंगे तो ये मिश्रण गीला हो जाएगा। अब मलाई को भी इसके साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसका एक आटे की जैसे डो लगा लेंगे। ये देखिए आटे की तरह से अच्छे से गूँथ रहा है। इसे हम जैसे आटा लगाते हैं वैसे इसका डो तैयार कर लेंगे। अब हम इसमें एक चम्मच घी डालेंगे। घी से काजू कतली में अच्छी शाइनिंग आएगी और घी को इसके साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर से इसका एक डो बना लेंगे।
ये देखिए, डो बन रहा है, अभी थोड़ा सा सूखा लग रहा है तो इसमें हम एक चम्मच मलाई और डाल देंगे। ध्यान रखिए, मलाई को पूरी को एक साथ नहीं डालनी है, नहीं तो ये मिश्रण गीला हो जाएगा, फिर से आपको इसमें चीनी और नारियल का बुरादा मिलाना पड़ेगा। एक चम्मच मलाई हमने और डाल दी है और अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, इसे ऐसे राउंड शेप दे रहे हैं तो ये देखिए इसका शेप आ रहा है। अब हमारा ये डो परफेक्ट बन के तैयार हो चुका है। अब हम इसे थाली में फैला लेंगे। अगर आपके पास कोई चौकोर प्लेट है तो आप उसमें भी इसे सेट कर सकते हैं। आपको काजू कतली को जितना पतला मोटा रखना है, आप उस हिसाब से इसको अच्छे से फैला लीजिए। अब हम इसे एक चम्मच की हेल्प से इसे अच्छे से शेप दे देंगे। ये देखिए, हमने इसको अच्छे से शेप दे दिया है। अब हम इसके ऊपर चांदी का कवर लगा देंगे। इसे ये दिखने में और अच्छी लगेगी। चांदी के कवर को आपको हाथ से नहीं लगाना है, ये हाथों में चिपकता है। अब हम इसे काजू कतली के शेप में काट लेंगे। आप चाहे तो इसे बर्फ़ी के शेप में भी काट सकते हैं। ये देखिए, हमने इसको काजू कतली के शेप में काट लिया है। अब हम इसे आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। आधा घंटा हो गया है और अब हमारे काजू कतली अच्छे से सेट हो गई है। तो अब हम इसे नाइफ़ की हेल्प से निकाल लेंगे। ये देखिए, काजू कतली कितनी सॉफ्ट बन के तैयार हुई है। इसी तरह हम एक बार की काजू कतली को साइड में करके दूसरी वाली भी चाकू की हेल्प से हटा लेंगे। और ये देखिए काजू कतली आराम से निकल रही है। अब हम इन्हें प्लेट में लगा लेते हैं। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना और आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। इस मिठाई को हम ब्रेड से बनाएँगे तो ये मैंने छः ब्रेड लिए। आपको जितनी मिठाई बनानी है आप उस हिसाब से ब्रेड कम ज़्यादा ले लीजिए। अब हमें ब्रेड के किनारे काटने ये मैंने ब्राउन ब्रेड लिए आटे वाले। अगर आपके पास वाइट ब्रेड है तो आप वो भी ले सकते हैं। इसके हमें चारों तरफ़ से किनारे काटने। अब हमें ब्रेड के चार चार टुकड़े करने हैं। आपको टुकड़े छोटे, बड़े या जिस शेप में करने हैं, आप उस हिसाब से कर सकते हैं।
ये देखिए, हमने एक ब्रेड के चार चार टुकड़े कर लिए। इसी तरह हम बाकी के सारे ब्रेड को काट के तैयार कर लेंगे। अब हम एक प्लेट लेंगे और उसमें इन टुकड़ों को लगा देंगे। अगर आपके पास चौकोर शेप की कोई प्लेट है तो आप वो ले लीजिए। अब हम सारे टुकड़े इसी तरह प्लेट में लगा लेंगे। ये मिठाई हमारी पाँच मिनट में बनके तैयार हो जाएगी। खाने में इतनी टेस्टी है कि आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपने ये मिठाई ब्रेड से बनाई है। ये हमने पूरी छः ब्रेड के टुकड़े इसमें लगा दिए। आपके घर में जब भी ब्रेड आएँगे तो आप ये मिठाई ज़रूर बनाएँगे। अब हम एक मिक्सी का जार ले लेंगे और उसमें आधा कटोरी डेसिकेटेड कोकोनट डाल देंगे। आधा कटोरी इसमें चीनी डाल देंगे। पाँच काजू लिए और पाँच ही बादाम लिए। ड्राई फ्रूट इसमें ऑप्शनल है। अब हम इसमें थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल देंगे और इन सबको बारीक पीस लेंगे। ये देखिए, हमने इन सबको पीस के तैयार कर लिया है। अब हम इसमें एक गिलास दूध डालेंगे। अगर आप मिठाई को उसी टाइम खाना चाहते हैं तो एक गिलास दूध काफ़ी है। अगर आप इसे रख के खाना चाहते हैं तो आप इसमें थोड़ा दूध और डाल दीजिए। अब हमारा जो मिश्रण बन के तैयार हुआ है, अब हम इस मिश्रण को ब्रेड के ऊपर डाल देंगे। आप इस मिठाई को जिस टाइम बना रहे हैं उसी टाइम खा सकते हैं। अब हम ऊपर से कटे हुए बादाम डाल देंगे। हमारी मिठाई बनके तैयार हो चुकी है। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना और आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।